नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट इशू है, जैसे कि मैं हर वीडियो में ही कहता हूं। देखिए, लोकसभा अध्यक्ष की जो पावर है उसको हम डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों जो ज़्यादातर पार्टीज जो हैं इसके पीछे पड़ी हुई हैं कि भाई लोकसभा का अध्यक्ष का पद उन्हें मिल जाए। ज़्यादातर पार्टी में मेन जो पार्टी जिसका नाम निकल कर आ रहा है TDP. अभी फिलहाल देखिए इलेक्शन 2024 हुए, इसमें जो है एक तरीके से बहुमत किसी को नहीं मिला, बहुमत किसी को नहीं मिला तो BJP ने जो सरकार बनाई एक तरीके से एनडीए यानी कि National Democratic Alliance के साथ मिलकर सरकार बनाई। बहुमत नहीं मिला, एनडीए तो पहले ही बना हुआ था, हाँ वो बना हुआ था, लेकिन 2019 के जो चुनाव थे, 2014 के जो चुनाव थे, वहां पर BJP के पास अकेले के पास बहुमत था, वो अपने दम पे अकेले सरकार बना सकती थी। लेकिन इस बार जो है वो TDP और JD(U) के साथ इनको क्या हुआ, सरकार बनानी पड़ गई। अब सरकार बनानी पड़ गई तो ऑब्वियसली TDP और JD(U) को एक तरीके से किंग मेकर की भूमिका निभानी पड़ गई यहाँ पर। अब इनको जो है यहाँ पर BJP के द्वारा कैबिनेट मंत्री पद भी दिया गया, लेकिन वो इतना खास मंत्री पद इनको नहीं दिया गया, जिससे क्या कयास लगाए जा रहे हैं कि TDP जो है वो लोकसभा के अध्यक्ष का पद मांग कर सकती है। अब इसके चलते जो है जो opposition है, India अलायंस है, वो ये कह रही है कि अगर TDP लोकसभा अध्यक्ष के पद का मांग करती है तो वो उनका साथ देंगे। हालांकि उनके साथ देने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन एक तरीके से कहीं ना कहीं उकसाया जा रहा है कि आप जो है वो लोकसभा के पद के अध्यक्ष के अध्यक्ष के पद की मांग कर लीजिए। अब क्यों मांग कर लीजिए, ऐसा क्या है, कितना खास है ये पद, इसको हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के मैं आपके बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। For example TDP, Telugu Desam party Andhra Pradesh की है, वहां पर जो आंध्र प्रदेश के अंदर TDP की स्थापना कैसे हुई, चंद्रबाबू नायडू का क्या कनेक्शन है, यहाँ पर जो पॉलिटिशियन है, वहां जो पॉलिटिशियन है वो पहले एक तरीके से अभिनेता रह चुके हैं, अभिनेता कलाकार जो यानी कि उनके अंदर पॉलिटिशियन छुपे हुए हैं या पॉलिटिशियन के अंदर कलाकार छुपे हुए हैं, ये काफी ज्यादा एक इंटरेस्टिंग बात है। इसको हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। जैसे कि आपको चिरंजीवी, पवन कल्याण, जूनियर एनटीआर, रामचरण, अल्लू अर्जुन, इनके सारे जो कनेक्शन आपको जानने को मिलेंगे। एक तेलुगु की इंडस्ट्री जो है, एक मूवी इंडस्ट्री जो है, आपको सारी एक चार्ट के थ्रू यहाँ पर मैं समझा दूंगा कि हाँ कौन किसके साथ कनेक्टेड है, कौन किसका मामा लगता है, कौन किसकी बुआ लगती है। आज हम बहुत अच्छे से एक ब्लड रिलेशन भी यहाँ पर जानने को मिलेगा। तो जैसे कि आपको पता है कि 18वीं लोकसभा की तैयारी हो रही है, 20 तारीख को यहाँ पर लोकसभा उनका जो अध्यक्ष है उसको चुना जाएगा। लेकिन अभी जो, जो सहयोगी दल है TDP और JD(U), वो अध्यक्ष पद के लिए होड़ मची हुई है उनके बीच में कि BJP को मिले या TDP को मिले या JD(U) को मिले।
अभी क्या हुआ है, प्रोटेम यानी एक अस्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति की गई है। प्रोटेम कौन होता है या अस्थायी अध्यक्ष कौन होता है, अस्थायी इस नाम से समझ जाओगे। इसकी नियुक्ति जो है वो प्रेसिडेंट के द्वारा की जाए कराई जाती है। अब ये क्या काम करते हैं, इनका काम ये होता है कि पार्लियामेंट के अंदर अब जो नए एमपीज आए हैं उनको भी शपथ दिलानी पड़ती है। जैसे कि देखिए शपथ अलग अलग तरीके की होती है। एक तो प्रेसिडेंट खुद शपथ लेते हैं, फिर प्रधानमंत्री शपथ लेते हैं, प्रधानमंत्री के साथ उनके कैबिनेट मंत्री जो हैं वो शपथ लेते हैं, उनको प्रेसिडेंट शपथ दिलाता है। अब जो कैबिनेट मिनिस्टर जो हो गए उन्होंने तो शपथ ले ली, कैबिनेट मिनिस्टर जो हो गए उन्होंने तो अपनी शपथ ले ली। उन आपने देखा भी होगा लाइव जो 10 तारीख को जो एक तरीके से सवा सात बजे शाम को नरेंद्र मोदी जी ने तीसरे टर्म की प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली थी। उन्हीं के साथ साथ 71 जो है कैबिनेट मिनिस्टर ने भी शपथ ली थी। अब यहाँ पर जो शपथ ली गई थी ये तो होगी कैबिनेट मिनिस्टर। अब जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं वो भी अपनी शपथ लेते हैं, लेकिन उनकी शपथ कौन दिलाता है, वो एक तरीके से प्रोटेम एक अस्थायी अध्यक्ष होता है वो चुना वो दिलाते हैं। अब ये अस्थायी अध्यक्ष जो है वो सीनियर मोस्ट मेंबर होता है, उनमें से ही चुनकर हमारे सामने आते हैं। लेकिन जब एक परमानेंट अध्यक्ष आ जाते हैं तो ये हट दिए, हटा दिए जाते हैं इनको, ठीक है। तो आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे अध्यक्ष की क्या शक्तियां हैं, भाजपा और उसके सहयोगी दलों और विपक्षों के बीच ये पद जो है वो इतना महत्वपूर्ण क्यों है। अब फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम देख लेते हैं कि जो चेयर होती है Speaker की वो कहाँ होती है, तो ये आपको देखने को मिलेगी। सबसे एक अलग चेयर यहाँ पर रखी जाती है, सबसे ऊंची, ताकि एक तरीके से सब विजुअल हो यहाँ पर कि भी सब दिखाई दें कौन कहाँ बैठा है। एक हेडमास्टर की भूमिका निभाते हैं यहाँ पर। और आपने सजेस्ट किया TDP को, JD(U) की, JD(U) को कि आप एक काम कर लीजिए, आप Speaker का पद मांग लीजिए, आपके पीछे India अलायंस खड़ा है आपको सहयोग देने के लिए। फिलहाल ये सब चीज़ें मिर्च मसाले वाली हैं, इनसे कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। अब यहाँ पर जो संजय सिंह जो हैं राज्यसभा के मेंबर, इन्होंने कहा है कि एक अगर आपने जे TDP को और JD(U) को ये बात बोली है, अगर आपने लोकसभा Speaker का पद नहीं मांगा तो एक तरीके से BJP आपका जो है बुरा हाल कर देगी, आपकी पार्टी को वो तोड़ देगी। अगर आपको अपनी पार्टी बचानी है तो आपको जो Speaker का पद जो है वो लेना ही पड़ेगा। फिलहाल अब बात कर लेते हैं संवैधानिक यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट। कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ ये बोला गया है कि Speaker होगा या एक उपाध्यक्ष होगा, उसके बारे में कौन सा आर्टिकल बोलता है, कैसे Speaker की नियुक्ति होती है, कोई विशेष उसके अंदर क्वालिफिकेशन होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। तो इसको हम अगर डिस्कस करें तो देखिए, अगर Speaker जो है वो एक की रोल प्ले करता है पार्लियामेंट डेमोक्रेसी के अंदर, भाई सही से सब चीज़ें चल रही हैं, जो पार्लियामेंट का जो बिजनेस है वो सही ढंग से काम कर रहा है नहीं कर रहा है, उसका सारा देख रेख जो वो Speaker करते हैं। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर Article 93 में ये बात बोली गई है, एक Speaker होगा एक डिप्टी Speaker होगा। हालांकि 2014 और 2019 में डिप्टी Speaker नहीं हुआ, 2014 और 2019 में सिर्फ Speaker ही रहा, डिप्टी Speaker नहीं हुआ। क्या होता है कि जब Speaker बनता है तो अपना त्याग पत्र डिप्टी Speaker को देता है, तो जब डिप्टी Speaker होता है अपना त्याग पत्र Speaker को देता है, लेकिन डिप्टी Speaker 2014 और 2019 में नहीं हुए। हाँ, आप देखते हैं कि आने वाले टाइम में यानी 2024 के इलेक्शन के बाद जो अब Speaker का पद जो भरा जाएगा, क्या उनके साथ कोई डिप्टी Speaker होगा कि नहीं होगा, इसको हम देखने वाली बात है। हाँ, Speaker का पद कब चुनना, कब चुन जाना चाहिए, जैसे ही पहली मतलब कि जल्द से जल्द जितना हो सके सदन की शुरुआत होते ही पहले ही टाइम में Speaker को चुन चुन लेना चाहिए। ये बात बोली गई है 93 कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो आर्टिकल है उसके द्वारा ये बात बोली गई है। अध्यक्ष का चुनाव सदन में साधारण बहुमत से होता है। सदन में विघटन के साथ ही कार्य आ, सदन के विघटन के साथ ही कार्यकाल समाप्त हो जाता है। मतलब कि एक तरीके से पांच साल हो गए या लोकसभा भंग हुई, वहीं पर काम खत्म हो जाएगा Speaker का। जब तक एक अध्यक्ष इस्तीफा न दे उससे पहले पद से हटाया नहीं जा सकता। हाँ, 94 आर्टिकल के अनुसार अध्यक्ष के खिलाफ 14 दिन के नोटिस के साथ अविश्वास प्रस्ताव पत्र लाया जा सकता है। इसके अलावा अध्यक्ष या सदन का कोई अन्य सदस्य अयोग्य ठहराया जा सकता है। अध्यक्ष बनने के लिए कोई विशिष्ट योग्यता नहीं होनी चाहिए, कोई जरूरी नहीं, कोई भी हो सकता है, जिसका अर्थ हुआ कि कोई भी सदस्य विचार किए जाने का हकदार है। क्लियर हुआ? और हालांकि अध्यक्ष का पद जो है वो सदन के अन्य सदस्यों से अलग होता है। अब कैसे अलग होता है इसको भी हम जानने वाले हैं। सदन में जो अध्यक्ष की कुर्सी आपने देखी उसका कहाँ पर स्थान होता है, उसके साथ साथ जो भी एक तरीके से पार्लियामेंट के अंदर काम को कैसे फंक्शनिंग कैसे करवानी है उसका सारा जो है एक तरीके से दामोदार जो अध्यक्ष के ऊपर होता है। वो सही ढंग से काम चलाएंगे, जो रूल्स हैं रेगुलेशन है उनको सही ढंग से सुचारू रूप से आगे बढ़ाएंगे, ये काम जो है वो अध्यक्ष के पास होता है। अध्यक्ष का वेतन जो है वो संचित निधि यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ India के द्वारा उनको दिया जाता है, ना कि जो अन्य सदस्य होते हैं, अन्य अन्य जो सांसद होते हैं जिनका वेतन जो है सदन द्वारा मतदान किए गए कानून से प्राप्त होता है। तो ये तो पहला हो गया आपके सामने डिफरेंट। अब इसके बाद करते हैं इनकी जो शक्तियां वो क्या हैं। एक तो सदन का संचालन, अध्यक्ष जो है वो सदन के बारे में बेहतर जानकारी रखते हुए यह तय करता है कि सदन का संचालन कैसे किया जाए। सरकारी कामकाज का संचालन जो है वो अध्यक्ष यानी Speaker जो है सदन के जो नेता होते हैं उनसे परामर्श, उनसे एक तरीके से कंसल्टेट करके तय करता है कि भाई हाँ अब स्टार्ट करते हैं। अगर किसी सदस्य को कोई प्रश्न पूछना है, किसी मैटर के ऊपर डिस्कस करना है, तो वो सबसे पहले जो Speaker होता है उनकी अनुमति लेंगे, उनके बिना वो कोई प्रश्न नहीं पूछ सकते, कोई भी मैटर डिस्कस नहीं कर सकते। काफी इंपॉर्टेंट पावर होगी। सदन के संचालन के लिए यानी कि जो पार्लियामेंट है उसके आगे बढ़ाने के लिए कुछ नियम और प्रक्रियाएं होती हैं, लेकिन इन नियम का पालन सुनिश्चित करने और प्रक्रियाओं को चुनने में अध्यक्ष के पास व्यापक शक्तियां होती हैं। ये जो रूल्स होते हैं वही एक तरीके से समझ लीजिए जो इम्पार्शियल बनाते हैं Speaker को, ताकि भाई साहब जो opposition होती है वो भी अपनी बात रख सके यहाँ पर। प्रश्न और अभिलेख, देखिए अब क्या होता है कि अध्यक्ष किसी सदस्य, कोई सदस्य हुआ, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हुआ, उसने जो है क्वेश्चन पूछ लिया, अब उस क्वेश्चन को स्वीकार करना है नहीं करना है उसके पास पावर होती है Speaker के पास। अब तो Speaker के पास ये पावर होती है, साथ ही साथ उसको पब्लिश करना है नहीं करना भाई, इसका भी निर्णय जो है वो Speaker लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, अध्यक्ष के पास किसी ने रिमार्क कर दी, मतलब कि किसी ने टिप्पणी कर दी, अब वो Speaker चाहते हैं कि भाई ये जो है आपने जो टिप्पणी की है, जो रिमार्क किया है, उसको हम पूरी तरह से हटाना चाहते हैं या इसका ये वाला पार्ट जो वो हटाना चाहते हैं क्योंकि ये असंसदीय है या सत्तारूढ़ के खिलाफ, यानी सत्तारूढ़ जो पार्टी है, मान लीजिए कांग्रेस ने BJP के खिलाफ कुछ ऐसी चीज बोल दी, आलोचनात्मक टिप्पणी कर दी और उसका प्रकाशन नहीं चाहता Speaker, तो उसे वो हटा देंगे, उसके पास ये पावर होती है। क्लियर हुआ यहाँ पर, ये हो गया हमारे सामने। ओके, अब अविश्वास प्रस्ताव पत्र, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अविश्वास प्रस्ताव पत्र, देखिए एक ऐसा समय जब Speaker निष्पक्षता विपक्ष पर असर डालती है, एक ऐसा इंपॉर्टेंट, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम हम कह सकते हैं Speaker की इंपार्शियलिटी क्या असर डालती है opposition पर। देखिए opposition जो है वो एक तरीके से ये जानना चाहती है कि जो अभी सत्तारूढ़ पार्टी है उसके पास इतने नंबर हैं कि वो सरकार बनाने लायक है या नहीं, ये जानने के लिए वो एक नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके आती है। अब ये नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो Speaker के द्वारा एक्सेप्ट किया जाता है कि भाई हाँ मैंने एक्सेप्ट कर लिया, अब इस तारीख को है, मतलब वो एक डेट डिसाइड करते हैं कि इस तारीख को जो वो यहाँ पर जो रूलिंग पार्टी है वो अपना कॉन्फिडेंस दिखाएगी कि भाई हाँ हमारे पास वो एक जादुई आंकड़ा है जिससे हम सरकार बना सकते, सरकार हम चला सकते हैं। लेकिन क्या हुआ 2018 में वाई एस आर सी पी और TDP ने नोटिस दिया था Speaker को कि हम नो कॉन्फिडेंस मोशन लाना चाहते हैं, लेकिन उस वक्त सुमित्रा महाजन जो थी वो Speaker थी, उन्होंने क्या किया, वो नो कॉन्फिडेंस मोशन उन्होंने स्वीकार ही नहीं किया। स्वीकार मतलब कि उन्होंने काफी बार ऐसा किया कि जो House है उसको एक तरीके से यहाँ पर था, एक, चल रहा है, हाँ, अविश्वास प्रस्ताव पत्र नोटिस दिया था, लेकिन Speaker सुमित्रा महाजन ने स्वीकार करने से और मतदान करने से पहले सदन को कई बार स्थगित कर दिया। वही उन्होंने स्वीकार तक ही नहीं किया। अब इसे सोचिए भाई, मान लीजिए अभी फिलहाल BJP के पास वो जादुई आंकड़ा नहीं, मान लीजिए उनके पास 260 ही एमपी हैं। अब India अलायंस कहती है कि भाई इनके पास तो है ही नहीं, है ही नहीं तो क्या करें, हम एक तरीके से नो कॉन्फिडेंस मोशन डाल देते हैं। नो कॉन्फिडेंस मोशन BJP ने अपना बैठा रखा है Speaker, Speaker बिठा रखा है अपना। अब ये लेकर आए no confidence motion, no confidence motion Speaker ने स्वीकार ही नहीं किया। स्वीकार मतलब कर सकते हैं, लेकिन ऐसा ये क्या करते हैं, सदन को बार बार ये स्थगित करते रहते हैं, जिससे वो स्वीकार ही नहीं हो रहा। स्वीकार नहीं हो रहा तो उसके ऊपर वोटिंग नहीं होगी, वोटिंग नहीं होगी तब ये पता ही नहीं कर पाएंगे कि उनके पास नंबर है या नहीं। तो ये सब चीजें ऐसे चलती रहेंगी और BJP सरकार ऐसे चलाती रहेगी। तो एक एग्जाम्पल देके मैंने आपको समझाया है। निर्वाचन मत, हालांकि यह दुर्लभ है कि Speaker कोई अपना, देखिए Speaker को कोई वोट देने का अधिकार नहीं होता, मतलब कि हाँ भी कोई विधेयक आया है, उस विधेयक में opposition और जो सत्तारूढ़ पार्टी होती है आमने सामने होती है, वो कहती है कि भाई हाँ हम इस विधेयक को पारित करना चाहते हैं, हाँ और नो में एक तरीके से वोटिंग हो रही होती है, तो वहां पर जो है ये Speaker जो है वहां पर वोट नहीं दे सकते। अब किसके संविधान के जो Article 100 के अनुसार जो सदन में मतदान के बारे में बात करता है, राज्यसभा के अध्यक्ष और लोकसभा के अध्यक्ष या इस तरह के कार्य करने वाले कोई भी व्यक्ति पहले तो मतदान नहीं करेगा, पहले तो मतदान नहीं करेगा क्या मतलब हुआ भाई, स्टार्टिंग में तो कोई उनके पास वोटिंग का अधिकार नहीं होगा, लेकिन वोट कब डाल सकते हैं, वो वोट तब डाल सकते हैं, मान लीजिए 40 वोट मिले किसी विधेयक को पारित करने में और 40 ही वोट मिले कि भैया ये विधेयक पारित नहीं होना चाहिए, 80 ही टोटल थे वहां पर सदस्य, तो अब क्या हुआ, जो Speaker थे वो अपना निर्णायक मत देंगे। निर्णायक मत वो एक तरीके से सत्तारूढ़ पार्टी में ही देते हैं कि हाँ भाई मैं वोट देता हूँ, ये विधेयक पारित हो जाना चाहिए, तो यहाँ पर हो गया 41, तो ये विधेयक पारित हो जाता है। पारंपरिक रूप से Speaker, Speaker जो है सरकार के पक्ष में ही मतदान देता है, तो ये निर्वाचन मत हो गया आपके सामने। ये खास इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, अविश्वास प्रस्ताव पत्र कह सकते हैं कि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पावर हो जाती है Speaker की, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पावर आती है आपके सामने सदस्यों की अयोग्यता, बहुत इंपॉर्टेंट पावर है विपक्ष के लिए। देखिए संविधान की 10वीं अनुसूची के तहत अध्यक्ष की जो शक्तियां हैं, वास्तविक जो शक्तियां हैं वो 10वीं अनुसूची से आती हैं। 10वीं अनुसूची से क्यों आती हैं? उनसे opposition को कोई मतलब नहीं है कि Speaker अपना जो काम कैसे चला रहे हैं पार्लियामेंट के अंदर, उनको मेन डर जो रहता है या फिर मेन जो पावर उनके पास जो Speaker के पास दी गई वो 10वीं अनुसूची से ही है। अब ये पांचवा नहीं है, ये 52वां संविधान संशोधन है जो 1985 के माध्यम से संविधान में पेश किया गया था। ये क्या हुआ था, देखिए स्टार्टिंग में जब हमारा देश जब आज़ाद हुआ, जब 1951 के अंदर पहली बार हमारे सामने सरकार बन के निकल कर आई, उस वक्त क्या था, कोई दल बदल विरोधी कानून नहीं था। दल बदल विरोधी कानून का मतलब हुआ कि मान लीजिए ए कोई बंदा है, इसको कांग्रेस ने टिकट दे दी, इसको कांग्रेस ने टिकट दे दी, ये जो है चुनकर बन एमपी बन गया, एमपी बन गया, तो अब कांग्रेस की तो बहुमत वाली सरकार आई नहीं, तो नहीं आई तो BJP आ गई, BJP आ गई तो इसने क्या किया, भाई मैं BJP के पास चला जाता हूँ, कुछ मुझे बेनिफिट मिल जाएगा, तो ये अकेला बंदा चला जाता था वहां पे। तो ऐसे ही हरियाणा में एक गयाराम करके हुआ करते थे, आ, शायद मैं उनका नाम भूल रहा हूँ, आयाराम हुआ करते थे या गयाराम हुआ करते थे, आयाराम गयाराम करके काफी ज्यादा ये लाइन काफी ज्यादा फेमस हुई थी कि कभी वो उस पार्टी में छलांग मारते, कभी वो सी पार्टी में छलांग मारते, मतलब इधर उधर पार्टियों के अंदर वो छलांग मारे जा रहे थे। तो इस चीज को रोकने के लिए कि भाई जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं या फिर कि एमएलए हैं वो स्विच ना कर सकें कि भी दूसरी पार्टी के अंदर, हाँ कर सकते हैं, उसके अंदर 2/3 का एक आंकड़ा रखा गया कि अगर कोई 2/3 बंदे जो हैं वो किसी पार्टी के अंदर जाना चाहते हैं, मर्ज होना चाहते हैं, वो माना जाएगा, लेकिन कोई सिंगल बंदा नहीं जा सकता यहाँ पर। तो यहाँ पर 1985 में इस दल बदल को रोकने के लिए कानून आया था। अरे चल रहा है ना, हाँ, उन दल बदल का एक कानून आया था जिसमें क्या हुआ था, अध्यक्ष को किसी पार्टी में दल बदल करने वाले विधेयकों को अयोग्य ठहराने की शक्ति देता है। अब ये वाली जो पावर आई Speaker के पास, उसको काफी ज्यादा पावरफुल बनाती है Speaker को, अयोग्य ठहराने वाली, अयोग्य ठहराने वाली। अभी इसको समझाऊंगा कि कैसे इससे सरकार जो बदली गया जा सकती है, इनने मतलब इससे सरकार गिराई भी जा सकती है और इससे सरकार बदली जा सकती है, सारे काम इससे हो सकते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ, देखिए एक तरीके से अब सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बात मानी थी कि जो अध्यक्ष हैं उनके पास नियत शक्ति को बरकरार रखा और कहा कि केवल अध्यक्ष का अंतिम फैसला ही न्यायिक समीक्षा के अधीन होगा। मतलब ये फैसला जो है वो अध्यक्ष ही करेगा कि अयोग्य है या योग्य है, मतलब कि वो किसी मेंबर को डिस्क्वालीफाई करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, ये अध्यक्ष के सामने ही होगा। वो सुप्रीम कोर्ट के पास वो पावर नहीं है। हाँ, वो उन्होंने सही किया या नहीं किया उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट बाद में सुनवाई करेगी। इसको लेकर काफी ज्यादा एक विषय हमारे सामने आया था, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए, दल बदल सदन में संख्या को बदला बदला जा सकता है। दल बदल सदन से, दल बदल से क्या कर सकते हैं, सदन में संख्या को बदला जा सकता है और सरकार को गिराया जा सकता है। यदि अध्यक्ष समय पर कार्रवाई करता है तो अयोग्य ठहराने वाली जो याचिकाएं हैं जो दसवीं अनुसूची को प्रभावित कर सकती हैं। अभी अभी इस लाइन को मैं आपको समझाता हूं। 2023 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र का जो विधानसभा अध्यक्ष है राहुल नार्वेकर को निर्देश दिया था कि वे शिवसेना के उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे का जो एक गुट अलग से बन गया था उन विधेयकों के खिलाफ जल्द से जल्द अयोग्यता की कार्रवाई शुरू करे। ये सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था। अब का, कार्रवाई आगे करे या ना करे ये तो सारा विवेक पर डिपेंड करता था। जो उस वक्त विधानसभा के Speaker थे, विधानसभा का भी Speaker तो होता ही है, तो उन्होंने क्या किया भाई साहब, ये जो याचिकाएं थी वो डेढ़ साल तक अपने पास पेंडिंग रख ली थी, जिससे क्या हुआ, उद्धव ठाकरे की सरकार गिर गई। अब उद्धव ठाकरे की सरकार गिर गई, एकनाथ शिंदे की सरकार बन गई वहां पर। तो इससे समझ सकते हो कि Speaker का पद कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये तो आपके सामने विधानसभा को एग्जाम्पल दिया, सेम एग्जाम्पल आपके सामने ऐसा ही होता है लोकसभा के अंदर। 2020 में हालांकि कोर्ट ने फैसला सुनाया था कि विधानसभाओं और लोकसभाओं के जो अध्यक्षों को असाधारण परिस्थितियों को छोड़कर तीन महीने के भीतर अयोग्यता याचिकाओं पर फैसला करना चाहिए। हालांकि नहीं हुआ, ये भी अपने पास रखा गया था। ये फिलहाल राजनीति है, आपको तो अपने कंटेंट से मतलब है कि आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीजें ध्यान रखनी है। और साथ ही साथ एक और जो पावर हमारे सामने निकल कर आती है Speaker की, वो Speaker का ये डिसीजन कि कोई बिल आपके सामने लेकर के आए हैं सदन के अंदर, वो बिल नॉर्मल है या एक मनी बिल है, इसका फैसला कौन करेगा, वो Speaker करेगा। अब इसमें क्या फर्क होता है, देखिए अगर कोई बिल जो है उसे मनी बिल घोषित कर दिया तो मनी बिल घोषित करने पर जो वो बिल है वो राज्यसभा के पास एक तरीके से समझ लो उनके पास लिमिटेड पावर है, उसके पर आप राज्यसभा कुछ कर ही नहीं सकती, कुछ कर नहीं सकती। तो अभी क्या हुआ इन कुछ दिनों में, कुछ पहले जो सरकार मतलब कि 2019 में जो BJP बन के आई थी, उन्होंने क्या किया था, गवर्नमेंट ने उनके ऊपर ये इल्जाम है, उन्होंने ऐसे काफी सारे क्रूशियल लॉ जो है वो पास करवा लिए। आधार बिल हो गया, amendment of prevention of money laundering act 2002 यानी पीएमएलए हो गया, या foreign contribution regulation act 2010, money bill जो उनको मनी बिल कह के पास करवा लिया गया था, इनको राज्यसभा में जाने ही नहीं दिया गया। राज्यसभा में जाने क्यों नहीं दिया गया? क्योंकि राज्यसभा में BJP के पास बहुमत नहीं था, उनके पास उतनी मेजोरिटी नहीं थी, तो ये बिल वहां जाके अटक जाता। तो इन्होंने बड़ी चालाकी से, Speaker तो इनका था ही, Speaker के Speaker को कह के वो बिल मनी बिल में कर, वो करवा लिया, ट्रांसफर करवा लिया, जैसे ये करवाया मनी बिल तो लोकसभा में ऑब्वियसली BJP के पास बहुमत था और उन्होंने वो बिल पास कर लिया। तो ये हो गया आपके सामने। अब बात करते हैं कि Speaker का जो पद है वो TDP की नज़र में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है।
उन्नीस सौ निन्यानवे वाला फैसला भूल कर क्या भरोसा जता पाएगी BJP अगर ये पद जो है वो TDP को दे देता हूँ। अभी क्या हुआ था, TDP जो थी एक टाइम में NDA का गठबंधन के साथ सरकार बनाई थी, उन्नीस सौ निन्यानवे की बातें हैं ये। तब उस वक्त जो है TDP के ही वहां पर Speaker का पद मिला हुआ था और उनके ही द्वारा जो है वो सरकार गिरा दी गई थी, अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार गिरवा दी गई थी TDP के द्वारा ही, क्योंकि उस वक्त उन्हीं का वो Speaker था वहां पर। क्लियर। अब यहाँ पर जो है लोकसभा पद के अध्यक्ष की रेस में एक तरीके से साउथ की जिनको सुषमा स्वराज कहा जा रहा है वो आगे सामने निकल कर आ रही हैं। वो कैसे, अभी हम डिस्कस करेंगे। देखिए, इनका जो नाम है वो है, ये है आंध्र प्रदेश की भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दगुपति पुरंदेश्वरी। इनका नाम जो है लोकसभा Speaker पद के लिए काफी ज्यादा चर्चा में आ रहा है। अब क्यों आ रहा है ये देखिए, एक तो ये TDP अध्यक्ष चंद्रबाबू नायडू से खासा नाता रखते हैं, इनका इनका रिलेशन है। रिलेशन कैसे, अभी आपको देखिए, बाईस जनवरी उन्नीस सौ उनसठ में इनका जन्म हुआ, दग्गुपति पुरंदेश्वरी। ये जो है पूर्व मुख्यमंत्री और जो अभिनेता रहे एन टी रामाराव, जिनको आप एन टी आर के नाम से भी जानते हैं, उनके दूसरे नंबर की बेटी है। राजनीति में डी पुरंदेश्वरी दक्षिण की सुषमा राव स्वराज के नाम से भी चर्चित है। पुरंदेश्वरी ने ग्रेजुएशन करने के बाद जेमोलॉजी में डिप्लोमा भी किया और इसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में Hyderabad institute of gems and jewellery की स्थापना की। चंद्रबाबू की चंद्रबाबू नायडू की जो शादी है वो TDP के संस्थापक एन टी रामाराव की बेटी नारा भुवनेश नारा भुवनेश्वरी से हुई थी। अब दगुपति पुरंदेश्वरी नायडू की पत्नी नारा भुवनेश्वरी की बहन है, यानी चंद्रबाबू नायडू की साली जी हैं दगुपति दगुपति पुरंदेश्वरी। अब दगुपति पुरंदेश्वरी ने नायडू का उस वक्त साथ दिया था, उस वक्त समर्थन दिया था जब नायडू जी जो थे अपने ससुर एनटीआर को सत्ता से हटाकर खुद सीएम बनने की जो एक तरीके से आलोचना का सामना कर रहे थे, उस वक्त साथ दिया था पुरंदेश्वरी जी ने। ऐसे में माना जा रहा है कि अगर भाजपा जो है दगुपति पुरंदेश्वरी को लोकसभा Speaker बनाती है तो नायडू उनका विरोध नहीं करेंगे। अब एक तो रिलेशन हो गया, दूसरा इनका साथ देना हो गया, तो इस कारण जो है माना जा रहा है कि BJP के पास कहीं ना कहीं एक ट्रम्प कार्ड है जिससे जो है वो TDP जो है वो Speaker के पद की मांग नहीं कर सकती। अब थोड़ा एक आप इस ग्राफ को समझ लीजिए, ये हो गया आपके सामने एनटीआर, काफी ज्यादा एक आ, समझ लीजिए साउथ के सुपरस्टार, समझ क्या लीजिए ये हैं ही सुपरस्टार। तो इनकी जो बेटी आपको देखेंगे यहाँ पर नारा भुवनेश्वरी और दगुपति पुरंदेश्वरी, ये रही नारा भुवनेश्वरी के जो पति हैं ये रही चंद्रबाबू नायडू, इनकी शादी हुई इनके साथ। अब ये हो गई इनकी साली जी। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये रहे एनटीआर, ये रहे जूनियर एनटीआर। आप समझ में आ रहा है ये एनटीआर कौन हो गए, ट्रिपल आर आप करके आपने जो मूवी देखी होगी ना, ये उन्हीं के उनमें से एक एक्टर है। अभी रामचरण जी का भी मैं आपको बताऊंगा वो कैसे पॉलिटिक्स से कनेक्टेड है, तो ये इनके साथ यहाँ पर कनेक्टेड हो गए।
चंद्रबाबू नायडू जी से। क्लियर। अब देखिए एक और जो इंपॉर्टेंट चीज हमारे सामने निकल कर आ रही है वो है कम्मा समुदाय वोट बैंक। देखिए पुरंदेश्वरी जी जो है वो कम्मा समुदाय से रिलेटेड है, चंद्रबाबू नायडू भी उसी समुदाय से रिलेटेड है। आंध्र प्रदेश में जो आंध्र प्रदेश की जो राजनीति है वहां पर इस समुदाय का काफी ज्यादा प्रभुत्व है। ये काफी ज्यादा एक तरीके से समझिए TDP का ट्रेडिशनल वोटर माना जाता है कम्मू समुदाय को। अब साफ है कि डी पुरंदेश्वरी को एक तरीके से अध्यक्ष बनाने का, यानी लोकसभा का अध्यक्ष बनाकर जो भाजपा जो है नायडू की पार्टी के जो परंपरागत वोट बैंक में सेंध लगाना चाहती है कि भाई हमें भी कम्मा समुदाय का वोट बैंक जो है हम हमें मिल जाए, BJP ऐसा चाहती है। लेकिन वहीं जो TDP है वो एक तरीके से दूसरा चाल चल रही है। वो क्या है कि अटल सरकार में TDP के पास था Speaker पद, ठीक है, NDA की अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में Speaker का पद जो था वो TDP के पास था। तब जीएमसी बालयोगी Speaker बने थे। उनके बेटे इस बार जीएम हरीश मधुर TDP से उन्होंने चुनाव जीता है। अब वो क्या कर रही हैं TDP वाले, उन्हें लोकसभा अध्यक्ष बनाकर दलित नेता को एक बड़े संवैधानिक पद पर ले जाकर श्रेय लेना चाहती है ताकि इनको एक तरीके से वोट बैंक में हेल्प मिल सके। तो ये अपनी राजनीति अलग से चल रहे हैं, BJP अपनी राजनीति अलग से चल रही है। तो डी पुरंदेश्वरी के सामने आपको पता चल गया ये किनकी बेटी हैं, चंद्रबाबू नायडू की ये साली लगती हैं। उन्नीस सौ छियानवे में जब एन टी रामाराव का तख्ता पलट हुआ था तो पुरंदेश्वरी ने समर्थन दिया था नायडू जी को। 2004 में पहला लोकसभा चुनाव जीता, उन्होंने फिल्म निर्माता दग्गुबाती रामा नायडू को हराया था। 2009 में मनमोहन सरकार में मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री भी रह चुकी हैं। 2012 में उन्हें यूपीए सरकार में वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय में राज्य मंत्री बनाया गया था। 2014 में BJP में हुई शामिल, तभी आंध्र प्रदेश, अभी फिलहाल जो है आंध्र प्रदेश में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष हैं, महिला मोर्चा की प्रभारी रही। 2020 में BJP ने उन्हें ओडिशा का प्रभारी बनाया था। वह छत्तीसगढ़ की प्रभारी भी रह चुकी हैं। पुरंदेश्वरी को साउथ की सुषमा स्वराज भी कहा जाता है। ये हो गया आपके सामने इनकी थोड़ी बहुत डिटेल। अब बात कर लेते हैं पवन कल्याण जी, जो TDP एक तरीके से समझा जा रहा है कि TDP और BJP के बीच में यारी दोस्ती कराने में इनका बड़ा योगदान रहा है। तभी प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक टाइम कहा था कि पवन नहीं ये आंधी है, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने दो पार्टीज को मिला है वो काफी ज्यादा सराहनीय है। अब बात कर लेते हैं ये कौन है, तो आपको यहाँ पर नजर आएंगे पवन कल्याण। पवन कल्याण के साथ आपको यहाँ पर नजर आएंगे चिरंजीवी। चिरंजीवी कौन है? चिरंजीवी भाई साहब आपको पता है रामचरण के पिता हैं। रामचरण कौन हो गए? ये जूनियर एनटीआर और रामचरण की मूवी जो आई थी काफी ज्यादा फेमस हुई थी ट्रिपल आर करके, ये उनमें से दूसरे एक्टर हो गए आपके सामने। अब आपको पता चल रहा है कैसे, मैंने तभी तो कहा था यहाँ के अभिनेता में पॉलिटिशियन है या पॉलिटिशियन में अभिनेता है, ये काफी ज्यादा एक इंटरेस्टिंग चीज है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक और नजर आएंगे अल्लू अर्जुन। जो अल्लू अर्जुन है वो फूफा है, मतलब कि अल्लू अर्जुन के फूफा है चिरंजीवी, बुआ लगती हैं इनकी सुरेखा, तो फूफा हो गए। अब जो रामचरण है इनकी, ये रे यहाँ पर रामचरण, यहाँ हो गए रामचरण बुआ हो गई, ये मामा, ये हो गए यहाँ पर इसके मामा हो गए, ये अल्लू अरविंद जी, तो ये मामा हो गए, ये इसकी बुआ हो गई, तो ये मामा बुआ के बेटे हो गए, यानी कि एक दूसरे के कज़न हैं यहाँ पर। तो ये हो गया आपके सामने तेलुगु इंडस्ट्री जो काफ़ी ज़्यादा एक इंटरेस्टिंग है। मुझे बड़ा इंटरेस्ट आया था जब मैंने मुझे ये सब चीज़ जानने को मिली थी कभी कैसे साउथ इंडस्ट्री जो है वो पॉलिटिक्स से पॉलिटिक्स से कैसे कनेक्टेड है। तो ये जो आपके सामने जो मूवी आई थी ट्रिपल आर, तब आपको समझ में आ गया कि कौन किसका बेटा और कौन किससे रिलेटेड है, कैसे पॉलिटिशियन से इनका रिलेशन है। फिलहाल तो बस आज के लिए इतना ही था। वीडियो में आपको जो भी चीज़ पसंद आई है तो ऑब्वियसली वो मुझे कैसे बताएंगे, लाइक करके। अगर आपके कोई डाउट हैं तो कमेंट सेक्शन ओपन है, तो कमेंट में अपने डाउट लिखकर मुझे बता सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में।